फ्रेंड्स, Dilli Wali Barbie में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि आज सपना बीमार है और आज घर में खाना भी नहीं बना है। तो चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। पापा पापा मुझे बहुत तेज भूख लगी है। दवाई तो मैंने खा ली है, अब बच्चों के लिए कुछ बना देती हूँ। आ, अरे सपना, तुम क्यों उठ रही हो? आज तुम एक भी काम नहीं करोगी। तुम आज पूरे दिन सिर्फ आराम करोगी। खाना मैं बनाऊंगा और बच्चों को भी तैयार करके स्कूल भेज दूंगा। तुम आराम करो। अरे लेकिन आपको तो कुछ भी बनाने नहीं आता। मुझे सब आता है। चलो तुम लेट जाओ। जाओ बच्चों, स्कूल जाना है ना, जल्दी से तैयार हो जाओ। और हाँ, पापा को ज़्यादा परेशान मत करना। ठीक है मम्मा। हाँ बच्चों, जाओ जल्दी से नहा के तैयार हो जाओ, तब तक मैं तुम्हारे लिए लंच बना देता हूँ। दादी भी किसी रिश्तेदार के घर चली गई है, नहीं तो आज दादी होती तो वही खाना बना देती। जल्दी से रोटी बना देता हूँ। अरे बच्चों, तुम तैयार हो गए? हाँ पापा, मैं शूज पहन रहा हूँ। पापा पापा मेरा बैग कहाँ है? अरे बेटा, कल तुमने कहाँ रखा था, देखो वही होगा। <laughs> पापा, आप तो भारत का नक्शा बना रहे हैं। <laughs> अब भारत का नक्शा हो या वर्ल्ड का, खाना तो पड़ेगा। पापा पापा मुझे जल्दी से दूध दीजिए, मेरी बस आती ही होगी। हाँ बेटा, बस दे रहा हूँ। अरे गैया भी भूखे है, उसे भी चारा देना होगा। अरे क्या क्या करूं, रोटी बनाऊं कि बच्चों को दूध दूं कि गैया को चारा दूं। हे भगवान, एक साथ इतने सारे काम। लगता है गैया कुछ ज़्यादा ही भूखी है, पहले उसको चारा ही देकर आता हूँ। अरे आ रहा हूँ बाबा। ये ले लक्ष्मी, खा ले, अब हल्ला ना करियो। ये पानी भी ले। अरे मेरी रोटी, हे भगवान, रोटी तो जल गई, अब क्या करूं? बच्चों को लंच भी देना है। पा, पापा मुझे जल्दी से दूध दीजिए। अरे अब तो बस भी आ गई। दे रहा हूँ बेटा, दे रहा हूँ, लंच भी पैक करना है। ये लो तुम दोनों दूध। अरे बाप रे, ये लो तुम दोनों अपना अपना लंच बॉक्स और जल्दी जाओ। बाय पापा। बाय बच्चों। आह, बच्चे स्कूल चले गए। लो सपना, अब तुम भी कुछ खा लो। बच्चे कह रहे थे कि पापा आपने तो भारत का नक्शा बना दिया। <laughs> जरा रोटी तोड़कर देखो, टूट रही है या पापड़ बन गई है। <laughs> सच में सपना, आज मुझे समझ में आ गया कि औरतें घर में कितना काम करती हैं। बाय फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। अगले एपिसोड में क्या होगा ये जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल Dilli Wali Barbie. Bye bye.